एनसीईआरटी पाठ्यपुस्तक पर आधारित मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उनके आंसर बताएंगे जो board exam में पूछे जा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, शीत निष्क्रियता से उपरति किस प्रकार से भिन्न है? शीत निष्क्रियता यानी हाइबरनेशन और उपरति यानी डायपोज, ये अंतर दोनों में बताना है। तो पहले शीत निष्क्रियता को जान लेते हैं। तो यह इकोथर्मल जंतुओं द्वारा शीतकाल से बचने के लिए की गई क्रिया है। जो इकोथर्मल जंतु होते हैं उनके द्वारा शीतकाल से बचने के लिए की गई एक क्रिया है जिसे शीत निष्क्रियता कहा जाता है और इसके अंतर्गत भूमिगत जंतु रहते हैं। इसके अंतर्गत कौन से जंतु? भूमिगत, जैसे गुफाओं में, बिलों में, मृदा के अंदर, वृक्षों जो बड़े बड़े से वृक्ष होते हैं उसके जो खोखले उसमें स्थान हो जाते हैं वहां पर छुपे रहते हैं। और कुछ गर्म रक्त वाले भी जो स्तनियां होती हैं इसके अंतर्गत आती हैं। तो कुल मिलाकर के शीत निष्क्रियता क्या हुई कि शीत निष्क्रियता में जो जीव होता है वो स्वयं को अधिक ठंड से बचाने के लिए मिट्टी के नीचे गहराइयों में रहते हैं, उसे ही शीत निष्क्रियता कहा जाता है। आपको समझ में आ गया होगा कि शीत निष्क्रियता क्या है या हाइबरनेशन क्या है। अब अगर उपरति की बात की जाए तो उपरति में क्या होता है, डायपोज में क्या होता है कि झील आदि में उपस्थित कुछ जूप्लैंक्टन्स प्रतिकूल समय आने पर विश्राम अवस्था में चले जाते हैं, इसे ही उपरति कहा जाता है। कहने का मतलब यह है कि यह क्रिया कीटों में विकास के दौरान प्रतिकूल वातावरण से बचने के लिए की जाती है, जिसे उपरति कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर समुद्री मछली को अलवण जल यानी फ्रेश वाटर की जल जीवशाला में या एक्वेरियम में रखा जाता है तो क्या वह मछली जीवित रह पाएगी? यदि हाँ तो क्यों, और यदि नहीं तो क्यों नहीं रखी जा सकती है? तो इसका आंसर होगा नहीं, यह जीवित नहीं रहेगी। क्यों? क्योंकि अलवणीय जल मछलियों में स्वच्छ जलीय मछलियों की तरह अतिरिक्त जल को शरीर से बाहर निकालने की प्रक्रिया उसमें नहीं होती है। अतः समुद्री मछली को स्वच्छ जल में रखने पर उसमें जल की अधिकता हो जाने के कारण वह मछली मर जाएगी। जल की अधिकता कैसे? अंतः परासरण के द्वारा यानी आस्मोरेगुलेशन के द्वारा। तो कुल मिलाकर के इसका आंसर होगा नहीं, क्योंकि समुद्री मछली लवणीय जल के लिए अनुकूलित नहीं होती है। अलवणीय जल में आते ही अल्पसारी माध्यम में आने से आस्मोरेगुलेशन हो जाएगा और आस्मोरेगुलेशन होने से वह मर जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिकतर जीवधारी 45 डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान पर जीवित नहीं रह सकते हैं। कुछ सूक्ष्म जीव या माइक्रोब्स ऐसे आवास में जहां तापमान 100 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक है कैसे जीवित रह पाते हैं? तो इसका आंसर होगा कुछ सूक्ष्म जीव 100 डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान पर भी गर्म झरनों यानी हॉट स्प्रिंग्स में भी जीवित रह पाते हैं, क्योंकि जैव रासायनिक अनुकूलन के कारण उनके शरीर में इतने उच्च तापमान पर भी जैव रासायनिक या बायोकेमिकल क्रियाएं सुचारू रूप से होती रहती हैं और इनमें ताप सहिष्णु एंजाइम, ताप स्थिर वसा तथा कुछ मात्रा में जल मुक्त होता जाता है। तो इस तरह से इसका आंसर होगा कि ऐसे सूक्ष्म जीवों के शरीर में मुक्त जल की मात्रा बहुत कम हो जाती है और जल कम होने से ताप के प्रति ये प्रतिरोधक क्षमता उत्पन्न कर लेते हैं। क्योंकि इनमें मुक्त जल की मात्रा बहुत कम होती है, अतः जल कम होने के कारण अधिक ताप के प्रति ये प्रतिरोधी हो जाते हैं या प्रतिरोधी क्षमता उत्पन्न कर लेते हैं, इसीलिए वे जीवित रह पाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन गुणों को बताइए जो व्यष्टियों में तो नहीं परंतु समष्टियों में होते हैं। यानी समष्टि की विशेषताएं बताना है। इनडायरेक्टली पूछा गया है कि समष्टि की विशेषताएं क्या होती हैं। उन गुणों को बताइए जो व्यष्टियों में तो नहीं परंतु समष्टियों में होते हैं। तो गुण या विशेषताएं बताना है समष्टि की। तो पहला है जन्म दर या नेटलिटी से कहा जाता है अंग्रेजी में। तो किसी क्षेत्र की समष्टि में जन्म का जो अनुपात होता है उसे जन्म दर कहा जाता है। और मृत्यु दर की अगर बात की जाए तो इसे मॉर्टेलिटी कहते हैं। किसी क्षेत्र की समष्टि में मृत्यु का अनुपात जो होता है उसे मृत्यु दर कहा जाता है या मॉर्टेलिटी कहा जाता है। ऐसे ही जो लिंग अनुपात है, सेक्स रेशियो है, प्रति हजार संख्या में नर व मादाओं की जो संख्या होती है उसे ही लिंग अनुपात कहा जाता है। और अगर आयु वितरण की बात की जाए, एज डिस्ट्रीब्यूशन की बात की जाए, तो दी गई जनसंख्या में विभिन्न आयु वर्ग के जीवों का जो प्रतिशत होता है उसे ही आयु वितरण कहा जाता है। तो इस तरह से समष्टि की विशेषताएं हो जाएंगी जो इनडायरेक्टली घुमाकर पूछी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्किड पौधा आम के पेड़ की शाखा पर उग रहा है। आर्किड और आम के पेड़ के बीच पारस्परिक क्रिया का वर्णन आप कैसे करेंगे? जो आर्किड पौधा है ये आम के पेड़ की शाखा पर उग रहा है, तो बताया गया है कि आर्किड और आम के पेड़ के बीच में पारस्परिक क्रिया का आप वर्णन किस तरह से करेंगे। तो इसका आंसर होगा, आम की शाखा पर उगने वाला आर्किड पौधा एक अधिपादप है, जो दूसरों के पौधों पर उगते हैं अधिपादप कहलाते हैं, अधिपादप है। और इन दोनों के बीच का जो संबंध है वो बाह्य सहभोजिता का उदाहरण है। यानी आर्किड का पौधा और आम के बीच में जो संबंध है वो बाह्य सहभोजिता का उदाहरण है, जिसमें एक सदस्य को लाभ हो रहा है जबकि दूसरा अप्रभावित रहता है, न तो उसको लाभ हो रहा है न तो उसको हानि हो रही है। तो उपरोक्त तो पारस्परिक क्रिया में आर्किड को लाभ होता है क्योंकि वह आम से सहारा प्राप्त करता है, जबकि आम को कोई लाभ या हानि उससे नहीं हो रही है। तो ये क्या हो गई, सहभोजिता का उदाहरण हो गया है। तो इसमें इन्होंने प्रश्न पूछा था कि आर्किड पौधा आम के पेड़ की शाखा पर उग रहा है, आर्किड और आम के पेड़ के बीच पारस्परिक क्रिया का वर्णन आप कैसे करेंगे? तो पारस्परिक क्रिया का वर्णन कैसे आप कर देंगे कि इन दोनों के बीच का जो संबंध है वो सहभोजिता का उदाहरण है, जिसमें एक सदस्य को लाभ हो रहा है जबकि दूसरा अप्रभावित रहता है, और इस क्रिया में आर्किड को लाभ हो रहा है और आम को कोई लाभ नहीं हो रहा है। आम का सहारा वो प्राप्त करता है जबकि आम को इससे ना तो कोई लाभ हो रहा है ना ही कोई हानि हो रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कीट पीड़कों के प्रबंधन के लिए जैव नियंत्रण विधि के पीछे क्या पारिस्थितिक सिद्धांत है? जो पेस्ट इंसेक्ट होते हैं इनके मैनेजमेंट के लिए जो जैव नियंत्रण है उसकी विधि के पीछे क्या पारिस्थितिक सिद्धांत है? तो कीट पीड़कों के प्रबंधन के लिए जैव नियंत्रण विधि प्रेडेशन पर आधारित है। प्रेडेशन प्रेडेशन शिकार तथा शिकारी के बीच एक जैवीय पारस्परिक क्रिया है। जो मैंने मेढक वाला उदाहरण बताया था, जैसे मेढक किसी को खाता है तो जो मेढक है वो क्या हुआ, शिकारी हो गया, और जिसको खा रहा है वो क्या है, शिकार हो गया। तो यहाँ पर कहा गया है कि शिकार तथा शिकारी के बीच एक जैवीय पारस्परिक क्रिया, तो बिल्कुल वही हो गया। इस पारस्परिक क्रिया में शिकारी शिकार को भोजन बनाता है, शिकारी जो होता है वो शिकार को भोजन बनाता है और इस प्रकार से शिकार की जनसंख्या को नियंत्रित करता है। यानी शिकार की जनसंख्या जो है, जो कीड़ों की जनसंख्या कह लीजिए, जैसे मेढक ने कीड़े को खाया तो कीड़े की जनसंख्या नियंत्रित हो गई क्योंकि उसको वो खा रहा है। अथवा इस प्रश्न के आंसर को हम दूसरी तरह से कहें तो परभक्षी जो होते हैं, परभक्षियों के द्वारा जो कीटों व पीड़कों के भक्षण से इनकी संख्या नियंत्रित रहती है और प्रकृति में जो पीड़कों व कीटकों के नियंत्रण की महत्वपूर्ण विधि है वो इस तरह से हो जाती है। यानी कुल मिलाकर के वो उनको खा लेता है तो वो नियंत्रित हो जाता है। इस तरह से जैव नियंत्रण विधि हो जाएगी, इसका सिद्धांत हो जाएगा।